हेलो गाईज, विलकम टू माई कुकिंग ब्लॉग का इस आजम बनाएंगे बहुत ही डेश्टी, बहुत ही चटपड़ा और बहुत ही मज़ेदार हिल्दी नास्ता जिसे के बनाने के लिए हमें बिल्कुल भी तेल या खी की जबत नहीं पड़ेगी और यह बहुत ही हिल्दी इसे बच्चे बड़े सभी को खाना चाहिए और बहुत ही फड़ाफट पांच बन बनके त्यार भी हो जाता है तो इसे बनाने के लिए मैंने यहां पर एक कप मुंगफली लिया है और इसे मैं ड्राइ रोस्ट कर रहा हूं तो इसे अच्छे से क्रिस्पी होने तक ड्राइ मैं बनाएंगे तो आपके घर में सभी को पसंद आएगा आप इसे जब चाहिए बना सकते हैं बहुत ही फड़ाफट बनने वाला और खाने में भी बहुत ही अमेजिंग लगता है यहां पे मैंने मुंगफली को ट्राइ रोस्ट कर लिया है इसे एक बोल में निगा लेंगा को बारिक बारिक कट कर लिया है और इस रस्पी को बनाने के लिए आप चाहिए तो मुंगफली को ना पहले से ड्राय रोस्ट करके किसी भी एक एयर्टाइट कंटेनर में ठंडा करके रख सकते हैं और जब यह स्नेक्स बनाना हो आप पस उसमें यूज कर सकते हैं तहां मैं कैडर को भी हम कर लेंगे बारिक बारिक और खностиर्ष घर्णी मेश्र चाहर इसमें इसमें कोई भी मैंनत नहीं है और सकतम है षजुष ऑपत ही इतना चट पड़ावा मजडा लगता एक यह बार भर बनाना चाहेंगे और यह Smart मेरा update मैं को पकुए बहुत और अगर अपने घर बेयर विवान जब्र नहीं सब्छाँ मेन हे जब जाने । का यादॉ ढ़ले में सब्छी में दोल मेंगे तो मिलच खते हैं एनकाल दाले इसमें सब्छाग म्यूत है और वहीं धर हैं तो आधेत नीबू को इस तरीखे से निचोड के इसमें डाल दें ये सारी सब्चियां और मसाले डालने से बहुत ही चटपड़ा और थोड़ा सा खटा-खटा लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब के बिना बिल्कुल ना जाए और साथी मुझे ये भी कमेंटर के बता हैं कि आप ये वीडियो कहां से देख रहे हैं, मुझे जानके बहुत ही अच्छा लगता है कि आप लोग मेरी वीडियो कहां कहां से देख रहे हैं तो चलिए मिलते हैं कैसी ही नई ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए टेक केर एंड बाई